ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। हम चर्चा कर रहे थे देश की राजनीतिक परिस्थितियों के बारे में सुधांशु मित्तल से, जो कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं। हाल में कई ऐसे मुद्दे देखने को मिले जिससे ऐसा संकेत मिल रहा है कि भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व पर वापस लौट सकती है, राम मंदिर के बारे में कोई बात कर सकती है। इसके बारे में आपका क्या कहना है?
ये तो उल्टी बात हो रही है। अगर आप पिछले दो महीने से लगातार देखें तो हम जैसी सांप्रदायिक पार्टी, सांप्रदायिक मैं नहीं कह रहा जो हमारे विरोधी हमें कहते हैं, हम लोग क्या बात कर रहे हैं? हम सुशासन की बात कर रहे हैं, हम विकास की बात कर रहे हैं, हम आम आदमी की तरक्की की बात कर रहे हैं। और जो धर्मनिरपेक्ष पार्टियां हैं, कांग्रेस हो गई, आरजेडी हो गई, एसपी हो गई, ये जितनी तमाम पार्टियां हैं, ये क्या बात करी? हिंदू मुस्लिम, गुजरात राइट्स, 2002 की चीजें आज भी वो क्यों कर रहे हैं? क्यों उनको आज का राजनीतिक वातावरण में जब तक वो सांप्रदायिकता नहीं लेके आएंगे तब तक वो अपनी रोटियां नहीं पका पाएंगे, वोट नहीं पा सकते। तो जो सांप्रदायिक है वो तो विकास की बात कर रहे हैं, ये भी विडंबना है। और जो जो धर्मनिरपेक्ष है वो सांप्रदायिकता की बात कर रहे हैं। जनता बहुत होशियार है, जनता सब जानती है, सब समझती है। ये चालें अब चलने वाली नहीं है।
ये तो एक राजनीतिक जवाब हुआ, लेकिन सांप्रदायिकता का पहला आरोप तो भारतीय जनता पार्टी पर ही लगता है।
क्या क्या आरोप है?
तमाम आरोप हैं, जैसे राम मंदिर आंदोलन को ही आप उठाकर देख सकते हैं, इसके अलावा गुजरात दंगों पर भी तमाम बातें हैं।
एक ही चीज लेके चलते हैं, चौरासी के दंगे के बाद कांग्रेस सांप्रदायिक नहीं है, है और हम सांप्रदायिक हैं। अगर यह सांप्रदायिकता है तो ठीक है, आगे चलिए। एमआईएम मुस्लिम संगठन है, उसके साथ आप मिलकर चुनाव लड़ते हैं, उसके साथ सरकार बनाते हैं केंद्र में, आंध्र में उसके साथ सरकार बनाते हैं। और कांग्रेस धर्मनिरपेक्ष है और हम सांप्रदायिक हैं, तो ठीक है। अब केरल ले लीजिए, है केरला कांग्रेस क्रिश्चियन समुदाय की पार्टी, उसके साथ मिलकर आप सरकार बनाते हैं और हम धार्मिक, हम हम सांप्रदायिक हैं और वो धर्मनिरपेक्ष है। ये छदम धर्मनिरपेक्षता इस देश में नहीं चलेगी, पहले भी नहीं चली थी, अब भी नहीं चलेगी। और ऐसे इल्जाम आए तो सौ आए, कोई चिंता नहीं है। मैं एक चीज कहना चाहता हूं, भाजपा की नीति इस बारे में आपको समझनी पड़ेगी। एक अंग्रेजी का कॉइनेज था, justice for all, appeasement to none, मानी कि हम हर एक को न्याय देंगे, तुष्टिकरण किसी का नहीं करेंगे। जो हम आदमी को उसकी धार्मिक पहचान में नहीं देखना चाहते।
हम उसको हिंदू की, वो, वो, वो हिंदुस्तानी की पहचान में देखना चाहते हैं। वो इस देश का नागरिक है, उसको हर हर नागरिक को वही हक है जो किसी दूसरे नागरिक को है। हर नागरिक को यहां पे सुशासन का हक है। हर नागरिक को यह हक है कि उसकी गरीबी के प्रति यह संवेदनशीलता दिखाए सरकार और उसकी मदद करे। इसलिए हम धर्म का चश्मा पहन के लोगों को नहीं देखना चाहते, हम इंसानियत का चश्मा पहन के लोगों को देखना चाहते हैं।
चलिए, ये तो बदलती हुई बीजेपी की बात है, लेकिन जानना चाहूंगी कि उत्तर प्रदेश के लिए ऐसी कौन सी रणनीति है जिसके आधार पर आपको लगता है कि वहां अधिक संख्या में आप सीटें प्राप्त कर सकते हैं ताकि आप केंद्र में सरकार बना सकें?
देखिए, उत्तर प्रदेश का परिप्रेक्ष्य इस समय बहुत ही आ, कमाल का है। पिछले 2012 के चुनाव में अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश की जनता के सामने एक नए सपा की कल्पना रखी जिससे उम्मीद की किरण जाग गई। वो क्या थी कि भाई यहां पे गुंडागर्दी नहीं होगी। देखिए, मैंने डीपी यादव को घुसने नहीं दिया। मैं बड़ा फॉरवर्ड लुकिंग हूंगा। मुलायम सिंह जी के दकियानूसी विचारों से मैं अपना संबंध नहीं रखता हूं। मैं आपको कंप्यूटर दूंगा, मैं आपको अच्छी शिक्षा दूंगा, मैं कोई छिछोरापना नहीं करूंगा, मैं कोई फिल्म एक्ट्रेस ये वो फूफा ये नहीं करूंगा। तो उसने एक नई नई कल्चर की, नई राजनीतिक व्यवस्था की नई उम्मीद की किरण जगाई। नतीजा क्या रहा? जनता को सुशासन चाहिए था, क्योंकि वो मायावती के भ्रष्ट कुशासन से त्रस्त थी। 224 सीटों का उनको मैंडेट मिलता है। क्या वो करते हैं? वो सिर्फ मुसलमान की तुष्टिकरण के अलावा कुछ नहीं करते हैं। वो प्रशासन में राजधर्म भूल के वो हिंदू मुसलमान अल्पसंख्यक तुष्टिकरण, इसके अलावा कुछ नहीं करते। आज लोग क्या करें यार, इससे अच्छा तो पुराना ही शासन था। जनता त्रस्त है और आज वो विकल्प छांट रही है। हम उनको विकल्प देंगे। वो हमारी तरफ क्यों देख रही है? कांग्रेस में क्या हुआ? पिछली बार कांग्रेस पे भरोसा करा था 2009 में, अगर आपने देखा हुआ, एक 25 विधानसभा की पार्टी को 22 लोकसभा जिताई थी उन्होंने, जो राहुल गांधी ने उनके सामने वायदे दिखाए थे।
चलिए, तुष्टिकरण की राजनीति के खिलाफ आप कह रहे हैं कि आप आवाज उठाएंगे उत्तर प्रदेश में, तो ऐसे में 80 में से कितनी सीटों पर आपको लगता है कि आपको विजय मिलेगी?
देखिए, मैं इसका एक बड़ा राजनीतिक जवाब दे सकता हूं कि 80 में से 70 तो जीतेंगे जीतेंगे। ठीक है, क्यों क्यों राजनीतिक जवाब देना? जब युद्ध में जाते हैं तो जीत का भरोसा होता है, दूसरे के कितने सिपाही ढाएंगे ये नहीं बात करी जाती है, कौन उनका घायल होगा, किसको मारेंगे, ये समय बताएगा।
ये कहा जा रहा है कि ऐसा माना जा रहा है कि नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में जो चुनाव समिति बनी है उसमें भी आपको एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिलने की बात कही जा रही है, कही जा रही है।
उम्मीद है, मुझे जानकारी नहीं है।
ऐसे में क्या आपको लगता है कि जो जिम्मेदारी आपको मिलेगी उसके बाद जो प्रबंधन के बारे में आपके बारे में कहा जाता है कि बहुत अच्छे प्रबंधक हैं आप, आप भारतीय जनता पार्टी में किस तरीके से अपना योगदान देंगे?
देखिए, जब ज़िम्मेदारी मिलेगी तब तो इसके बारे में कुछ कहना असंभव होगा, लेकिन मुझे लगता है कि प्रबंधन के दृष्टि से चीज़ों को एंटिसिपेट करना पड़ता है। जैसे जिन जिन राज्यों में हमें अपने अलायंसेस को ठीक करना है, हमें उनकी तरफ़ देखना चाहिए। आसाम में क्या करना है, एजीपी के साथ जाना है नहीं जाना है, झारखंड में क्या करना है, ऐसे अलग अलग राज्यों की एक रणनीति बनानी है और अभी से उन पे काम होना चाहिए। मुझे ये लगता है कि अब चुनाव जो हैं, आखिरी समय में प्रत्याशियों को घोषित करके चुनाव लड़ना ये शायद बहुत होशियारी नहीं होगी। इसलिए जितनी जल्दी प्रत्याशियों की घोषणा हो जाए उतना ज़्यादा समय उनको मिलेगा अपने चुनाव प्रबंधन को ठीक करने का। तो इन सब चीजों के लिए क्या करना है, इन सब चीजों की तरफ़ योगदान देंगे। जो रिसर्च होती है,
चलिए, आपके अपने राज्यों में जहाँ सरकारें चल रही हैं, मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, आपको लगता है कि आपकी सरकारों ने बहुत बेहतर डिलीवर किया है? क्योंकि आपके विरोधी तो ऐसा नहीं कह रहे हैं।
ऐसा है कोई विरोधी ये थोड़ी कहेगा कि आप बहुत अच्छे हैं, फिर वो चुनाव में क्या लड़ेगा अगर मैं अच्छा हूँ तो।
जी।
विरोधी तो कहेगा आप खराब है तभी तो उसको वोट मिलेगी। लेकिन जनता क्या कहेगी ये सोचना है। जनता के सामने जन ज, जन कल्याण नहीं, जन जन कल्याण की इतनी इतनी चीजें एक एक सरकार ने करी हैं कि आज भूरी भूरी प्रशंसा होती है।
जनता भी कह रही है।
चाहे रमन सिंह जी की ले लीजिए, शिवराज सिंह जी की ले लीजिए, आप कहीं चले जाइए, कोई उनको चावल वाला बाबा कहता है रमन सिंह जी को, कोई उनके प्रति ऐसी ऐसी आस्थाएँ और ऐसी श्रद्धा का प्रदर्शन देखने को मिलता है कि दिल गदगद हो जाता है। लगता है कि हाँ, हमारी राज्य सरकारों ने भी लोगों की आकांक्षाओं के पे खरी उतरी हैं। तो मुझे ऐसा कोई दिखता नहीं है।
चलिए, अपने राज्य की प्रशंसा जो है हर राजनेता को करना ही चाहिए।
नहीं, मैं आपको एक एक स्कीम गिना सकता हूँ। क्यों? देखिए क्या होता है, प्रशासन आप किस स्तर तक उतारते हैं ये उस पर निर्भर करता है। आप प्रशासन को नीचे तक ले गए क्या? आप उस गरीब आदमी को वाकई ही आ, मदद कर पाए क्या, या सिर्फ ये घोषणा रह गई? अगर ये घोषणा रह जाएँगी तो जनता का समर्थन आपको नहीं मिल सकता, और ये घोषणा की जगह वाकई कार्यान्वित हो गई तो जनता आपके साथ खड़ी हो जाएगी। मेरा अपना मानना है, जितना मैंने देखा है, कि ये सारा प्रशासन नीचे तक जाके जनता का हमदर्द बन गया है। इसलिए मुझे विश्वास है कि जनता को, जनता का प्रेम स्नेह इन दोनों सरकारों को मिलेगा।
नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आप लोग चुनाव लड़ने जा रहे हैं, इसलिए एक सवाल बड़ा ही लाजमी है, क्या आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, इन सब चीजों की कयास लगाना मुझे नहीं लगता ठीक है।
हमारे यहाँ एक प्रशासनिक व्यवस्था बनी हुई है, एक इलेक्शन कमेटी होती है हमारी, एक पार्लियामेंट्री बोर्ड होता है हमारा। इलेक्शन कमेटी का काम है यह तय करना कि कौन जना कहां से चुनाव लड़ेगा, किस सीट से कौन लड़ेगा। मुझे लगता है कि अभी सारा प्रयास ये चल रहा है कि इलेक्शन कमेटी के सामने विकल्प क्या-क्या हैं हर सीट के, वो दी जाए और इलेक्शन कमेटी उन पर निर्णय ले। जब तक ये पूरी चीज, पूरी प्रक्रिया ना हो जाए तब तक इसके बारे में कुछ कहना मुझे नहीं लगता ठीक।
जैसा कि खबरें आती रहती हैं, पार्टी की अंदरूनी राजनीति के बारे में भी जानना चाहूँगी। क्या ये अब मान लिया जाए कि नरेंद्र मोदी के पक्ष में ही पार्टी खड़ी है और अब कोई अंदर जो है अंतर्द्वंद नहीं है?
पार्टी जो है पार्टी के पक्ष में खड़ी हुई है। एक ही ध्येय है सबका कि भाई अब की बार जो है भाजपा की सरकार आए, कांग्रेस के कुशासन से जनता को निजात मिले। इसके लिए सब एकजुट होके चुनाव में लगने वाले हैं। अलग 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 व्यक्तियों को अलग अलग ज़िम्मेदारी दी गई है। राजनाथ जी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, सुषमा जी नेता प्रतिपक्ष हैं, और किस खूबी से वो जनता ये यूपीए की सरकार को घेरती है उसके बारे में मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। नरेंद्र मोदी जी को चुनाव संचालन का जिम्मा दिया गया है, तो हर एक आदमी को अपनी अपनी माहिरी के हिसाब से उनको जिम्मा दिया गया है और सब मिलकर चुनाव लड़ाने वाले हैं। और इस जिस जिस एकता से, देखिए मैं यहां एक चीज कहना चाहूंगा, राजनीति में मतभेद और मनभेद, इन दोनों के बीच में हमें फर्क करना पड़ेगा। हर मतभेद को मनभेद मान के हम भाजपा के में अंदर अंदर अंदरूनी टूट है और लड़ाई है ये कहते हैं, ये ठीक नहीं है। क्यों नहीं ठीक है कि हमें मोनोलिथिक ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनना है। यहां जिंदा कौमें हैं, यहां सोचने वाले व्यक्ति हैं, और मेरी और आपकी सोच में फर्क होना स्वाभाविक है। मैं क्यों आपकी सोच के हिसाब से चलना चाहिए, मुझे अपनी सोच रखनी चाहिए। हाँ, प्रश्न होता है कि विवाद होता है, उसका निवारण होता है चर्चा से, बीच में बैठ के सब में बातें होती हैं, हर एक का अपना पक्ष रखता है, हर एक अपना पक्ष रख के फिर निर्णय होते हैं, और जो निर्णय होते हैं उसके बाद सब एकजुट जुट होकर उन निर्णयों को इंप्लीमेंट करते हैं। अब इस प्रक्रिया को अगर आप मनभेद की संज्ञा दे देंगे तो फिर हम क्या, हम प्रजातंत्र के लिए खतरा पैदा कर देंगे, फिर तो हम डिक्टेटर डिक्टेटरशिप की बात करें, ये ठीक नहीं है। भाजपा में मनभेद नहीं होते, मतभेद होते हैं नेतृत्व के अंदर, और होने चाहिए। ये हेल्दी है, ये स्वस्थ परंपरा है। नहीं तो दरबारी कल्चर आ जाएगा यहां पे, लोग सत्यता से बात ही नहीं रखेंगे, बड़े नेता ने कह दिया तो हाँ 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 सब ये करते रहेंगे। नहीं,
सत्यता से बात करने की आप बात कर रहे हैं, अभी गर्मी की छुट्टियों के बाद सुप्रीम कोर्ट में कुछ मसले आने वाले हैं। कोलगेट स्कैम का मामला आने वाला है, इशरत जहां मुठभेड़ का मामला आने वाला है। क्या आपको लगता है पॉलिटिक कांग्रेस और भाजपा की लड़ाई न्यायालय से को केंद्र में रखकर चलेगी?
देखिए, कांग्रेस ने जितने भी सरकार के अंग थे उनका दुरुपयोग करा है और उससे उनकी गरिमाओं को इन्होंने ठेस पहुंचाई है, कुठाराघात करा है इनकी गरिमाओं पे। सीबीआई ले लीजिए, सीबीआई का आचरण इतना इत, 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 इतना अजीब गरीब हो गया है कि इतना प्रश्न चिन्ह लग गया है उसकी विश्वसनीयता पे।
लेकिन अभी हाल के हाल के जो दो प्रकरण हैं, पवन बंसल का प्रकरण है, अभी नवीन जिंदल पर भी सीबीआई ने एफआईआर दर्ज की है, ये दो प्रकरण तो सीबीआई के पक्ष।
भ्रष्टाचार का मामला जी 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 हाँ। देखिए, फिर मजबूरी का नाम महात्मा गांधी है।
जी।
जो चीज इनके हाथ में नहीं थी उसमें ये क्या कर लेते? वहां पे इन्वेस्टिगेशन कुछ और हो रही थी और इन्वेस्टिगेशन होते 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 ये बीच में आके फंस गए। पवन बंसल पे नहीं हाथ डाला उन्होंने, पवन बंसल को तो आज भी उन्होंने क्लीन चिट दे दी है। जहां तक कोलगेट का सवाल है वो भी इनकी मजबूरी हो गई। क्यों? क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर हो गया। जो अच्छा, जो फाइल पे सामने चीज दिख रही है, जो भ्रष्टाचार सामने दिख रहा है, उसको नकार कैसे दे देंगे? तो जहां मौका मिलता है वहां सीबीआई अभी भी वही कर रही है, चाहे इस जहां का केस ले लीजिए, फंसाने की कोई कोई कसर नहीं छोड़ी गई, लेकिन कहां क्या कर लेंगे, कितना झूठ बोल लेंगे, कितनी कित, कितना फैब्रिकेशन हो जाएगा, नहीं हो पा रहा। तो ऐसा नहीं है। और ये दुरुपयोग कर रहे हैं इन इन सारे अंगों का। इससे प्रजातंत्र पे, मैंने कहा ना, प्रजातंत्र पे बहुत बड़ा खतरा पैदा होता जा रहा है इस चीज के लिए।
चलिए, अगर बिंदुओं में गिनवाना चाहें भारतीय जनता पार्टी की उपलब्धियां, या आप कहें कि इन मुद्दों के कारण बीजेपी को जीत मिलेगी, तो वो क्या ऐसे मुद्दे हैं?
पहली बात है विश्वसनीयता की। हमारे पूरे नेतृत्व की प्रशासनिक, चारित्रिक और वैचारिक विश्वसनीयता है। हम कटिबद्ध हैं, हम वचनबद्ध हैं कि हम देश में एक अच्छी सरकार, सुशासन का सपना पूरा करके दिखाएंगे, एक भ्रष्टाचारहीन सरकार को यहां पे लाके दिखाएंगे, हम जनता की हमदर्द सरकार को लेके आएंगे। ये जो आपने आपने महंगाई देखी है, प्रशासन में तो हम भी थे, हमारे प्रशासन के दौरान इतनी महंगाई क्यों नहीं होती है? आज साठ रुपए का डॉलर हो गया है, साठ रुपए का, जो चालीस रुपए नहीं होना चाहिए। कभी सोचा इसके पीछे क्या षड्यंत्र चल रहा है? तो ये सारी चीजें हमारे प्रशासन में संभव संभव ही नहीं है। क्यों? एक बड़ा देशभक्त और जनता के प्रति समर्पित ये ये नेतृत्व है और जनता हम पे विश्वास रखेगी, ऐसा मेरा पूर्णतः मानना है।
सुधांशु जी ने बड़ी बेबाकी से अपनी बात रखी। आपने SADHNA NEWS से बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।